इस तरह से 22 मई उन्नीस सौ सत्तासी को हाशिमपुरा के 42 अफराद जो थे उनको उठाकर और ले जाकर कत्ल कर दिया गया था यहाँ की हिंडन नदी के किनारे। उसी तरह 23 मई को उससे कुछ अलग नहीं हुआ था। यहाँ एक मोहल्ला है मलियाना और वहाँ पर 125 से ज़्यादा मकानों को नज़र आतिश कर दिया बलवाइयों ने और उसके बाद जो लोग जब घर से बाहर भागे कर्फ्यू के दौरान का ये वाक़या था और हफ्ते का रोज़ था, जुमे के बाद दूसरे दिन 23 मई को ये मलियाना में ये कत्लेआम अंजाम दिया गया। इसमें जब लोग घरों से भागे लूट और आग से बचने के लिए तो बाहर पीएसी के जवानों ने, जिन्होंने पहले दिन पीएसी के कुछ जवानों ने जहां हाशिमपुरा के लोगों पर जुल्म ढाया था, वहीं दूसरे दिन 23 मई को दोपहर के वक्त तकरीबन साढ़े बारह बजे रोज़ेदार थे ये सब और इन पे जुल्म ढाया, गोलियों का निशाना बनाया। इसमें तिहत्तर अफराद जाँ बहक हो गए थे। और सबसे इसमें बड़ी बात यह है कि हाशिमपुरा केस को जहां मीडिया कवरेज मिला है अब और उसके बाद इतनी पेशरफ्त की गई, इतनी कोशिशें की गई, तो हुकूमत के कान पर भी जुड़ेंगी। लेकिन इस पूरे मामले में मलियाना जो है वो कहीं भुला दिया गया, जबकि तिहत्तर अफराद वहाँ पर कत्ल किए गए थे, 125 से ज़ायद मकानों में आग लगाई गई थी। मलियाना का अब ये हाल है कि वहाँ पर अक़लियती आबादी तो है, लेकिन जो मुतासरीन थे उनमें से ज़्यादातर अफराद वो मोहल्ला छोड़कर उसके बाद चले गए थे, जो बच गए थे। आज हमारे साथ ऐसे शख्स मौजूद हैं यहाँ पर मेहमान, जो मलियाना कत्लेआम मामले में न सिर्फ गवाह हैं बल्कि ये पूरी जो दहशत का मंज़र था उन्होंने अपनी आंखों से देखा, इस वहशियाना कत्लेआम को उन्होंने अपने आंखों से देखा और वो उसके मुतासिर भी हैं। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद याकूब। इनकी ज़बानी आप सुनिए कि किस तरह से वो 23 मई को मलियाना के मुसलमान जो वहाँ पे घर थे उनको नज़र आतिश किया गया और किस तरह से तिहत्तर अफराद की जान ली गई। उनमें एक ही ऐसे थे खुशकिस्मत के उस वक्त ये बच गए किसी तरह से, और उसके बाद पहली एफआईआर भी इन्होंने यहाँ पर ब्रह्मपुरी थाना में दर्ज कराई थी, जिसकी जि, जिसकी कॉपी भी ट्रांसपोर्ट नगर में, जिसकी कॉपी भी नहीं है मौजूद, उसको वहाँ से फाइल से गायब कर दिया गया है। ये हमारे साथ मोहम्मद याकूब हैं, इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या मंजर था। याकूब साहब, आपने ये पूरा जो है वाक़या अपनी आंखों के सामने ये मंजर देखा है, क्या किस तरह से ये वहशियाना कत्लेआम अंजाम दिया गया और उस वक्त से लेकर अब तक इस मामले को किस तरह से इसकी पैरवी हुई, किस तरह से ये अदालतों में आज भी ठोकरें खा रहा है?
देखिए, उस वक़्त का मंज़र तो ये तो बहुत बहुत मुश्किल है, लेकिन क्योंकि मौत मैंने अपने सामने देखी है, मौत मैंने देखी है, तो हमें यही पता नहीं था कि यहाँ कुछ होगा। पुलिस आई, पीएसी आई, चारों तरफ से हम लोगों को घेर लिया गया। हमने कहा चलो वैसी तलाशी लेंगे या कुछ कहेंगे, कुछ सुनेंगे, तो हमें तो इस बात का इल्म था ही नहीं कि यहाँ ऐसा भी होगा। तो चारों तरफ से छतों पे चढ़ गए पीएसी वाले, इधर से चढ़ गए, उनके साथ जो हैं दूसरे बलवाई भी, दूसरे समुदाय के जो लोग थे वो भी मौजूद थे, और उन्होंने एकदम गोली मारी एक लड़की के, जो बच्ची थी तकरीबन आठ नौ साल की होगी। वही वही ये तो गोली मार दी भाई। फिर जो फायरिंग हुई है उधर से भी, इधर से भी, उधर से भी, तो अपने अपने घरों से छोड़ के भागने लगे सब लोग। मैं भी काफ़ी दूर भागा, तो गोलियां चलती रहीं, चलती रहीं, मरते रहे, गिरते रहे छतों पे। वो दूसरे लोग जो है आग धुआं उठने लगा, भाई धुआं क्यों उठने लगा भाई? तो कुछ औरतें, बच्चे लोग घरों में कुंडियाँ लगा के जान बचाने की गरज से घुसे, तो उनको बाहर से कुंडियाँ लगा दी बलवाइयों ने और उनमें आग लगा दी। पहले लूटा और फिर आग लगा दी, पहले लूटा और फिर आग लगा दी। चारों तरफ आग ही आग होने लगी, फायरिंग होती चली गई, फायरिंग होती चली गई, लोग मरते रहे, छुरों से, इससे उससे मारते रहे। जिसने कुछ दे दिया ठीक है, नहीं दिया तो उसका गला काट दिया, किसी का पेट काट दिया। तो ये तो बहुत मुश्किल है।
आप कैसे बचे थे उसमें और किस तरह से?
मैं अपनी जान बचा के अपने घर से भागा तो अपनी अपनी पड़ी हुई थी, ना माँ की पता, ना बीवी की पता, ना बच्चों की, सबको अपनी अपनी थी कि हम कैसे जान बचाएं। तो जब मैं घर से निकल के भागा तो सामने ही पीएसी के लोगों ने चारों तरफ से बंदूकें लगा दी, पकड़ लिया, मेरी कमीज उतारी और पीछे को यूं करके हाथ बांध दिए, और मेरे साथ तीन चार लड़के और भाग के निकले, जैसे घरों घरों में से जंगल की तरफ जाने लगे, तो, तो उनको पकड़ के सबों के हाथ वाथ बांध दिए और हमें ले गए। जब गांव से बाहर लेकर के गए तो वहाँ जंगल था, तो वहाँ पीएसी के ट्रक खड़े हुए थे दो, और अफसरों की भी गाड़ियाँ खड़ी हुई थी। तो उन लोगों ने वहाँ जा करके हमें इतना मारा, इतना मारा, बटों से, लाठियों से, सिर फूट गया, खूनम खून, गर्मी बहुत शिद्दत की थी, रोजे से थे हम, तो बहुत मारा, हमें नहीं पता लगा फिर। तो इतने में ही क्या देखते हैं, हम छह लड़के थे उस वक्त। तो उस वक्त एक थाने की हमारे वो आई, जीप आई, और वो हमें जो है उठा करके गाड़ी में भर के ले गया। और जब वो अकेला ही था वो ड्राइवर, तो उसने कहा कि भी तुम्हारी जानें बच जाएंगी, मैं तुम्हें थाने लेकर के जा रहा हूँ, जल्दी से गाड़ी में बैठ जाओ। तो हम थाने पहुंचे।
अच्छा, थाने में रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई आपने, थाने में एफआईआर, पहली एफआईआर आपने 24 मई को दर्ज कराई। उस एफआईआर का क्या हुआ और 28 सालों में इस केस का क्या हुआ, क्या आलम रहा?
देखिए, इस केस का ये हुआ कि वो शुरू में तो छः महीने कर्फ्यू नहीं हटा तो हमें कुछ पता नहीं लगा कि क्या होना है, क्या हुआ। सालों बाद जो है वो हमारी जो है जस्टिस थे, उनको इंक्वायरी, उन्होंने इंक्वायरी की तो हमें कचहरी जाना पड़ता था। तो उसमें सालों बीत गए, सालों बीत गए उसमें, वो इंक्वायरी होकर निपटी, तकरीबन चार या पाँच साल गुजर गए। वो रिपोर्ट नहीं आई, आई तो उसको शाया नहीं किया। जे आर श्रीवास्तव जी थे तो उन्होंने हमारी इंक्वायरी की थी, तो उनकी रिपोर्ट आज तक भी शाया नहीं की। उसके बाद दसों साल के बाद बीत गए तो हमारे पास समन आए कि जी आपका मुकदमा चालू हो गया। हम कचहरी गए,
एफआईआर का क्या हुआ उसमें जो एफआईआर दर्ज करवाई थी आपने?
एफआईआर जो दर्ज कराई है तो वो सुबह को दर्ज कराई है, तो उसमें मेरे से तो साइन और अंगूठे, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूँ, मैं एक ड्राइवर आदमी था उस वक्त, तो मेरे से अंगूठे और साइन करा लिए थे। मुझे नहीं पता था कि ये क्या है। बहुत सारे कागज़ों पे कराए थे थाने के अंदर। फिर हमें मेडिकल ले गए थे, तो फिर उसके बाद नहीं पता लगा। फिर हमारे पास समन आए तो मुझे जब पता लगा कि ये तो एफआईआर मैंने ही कराई है।
अच्छा, ये केस इन 28 सालों में चलता रहा। हाशिमपुरे का जिस तरह से केस चला तो वो तीस हज़ारी अदालत में पहले गाज़ियाबाद, फिर उसके बाद ट्रांसफ़र होके दिल्ली गया और वहाँ पे काफ़ी वक्त तक तारीख़ें लगती रहीं। लेकिन मलियाना का तो केस का ही कुछ पता नहीं चला कि किस तरह से गवाहियाँ हुई या किस तरह से इस केस को आगे इसकी पैरवी की गई, किसने की या फिर इसका अंजाम क्या हुआ, कुछ भी नहीं पता चला। एक गवाह के तौर पर आपने इस मामले को देखा है, गवाहियाँ भी दी हैं जब जाँच हुई थी, तो ये केस दरअसल अब इसका कहाँ पे है ये केस, क्या इसका हाल?
मैं बता रहा हूँ आपको। उसमें ये हुआ कि समन आए, वहाँ पहुँचे हम, तो वहाँ जाते ही जो है हमारी जो फर्स्ट एफआईआर जो मैंने कराई थी वो वहाँ से गायब हो गई, थाने से भी उसका रिकॉर्ड गायब कर दिया। तो बचाव पक्ष के जो वकील थे,
तो जिस तरह से ये मोहम्मद याकूब साहब ने बताया कि 28 सालों में जो हाल जो है हाशिमपुरा मामले का हुआ और उसके बाद अब जो है उसको इतनी कवरेज के बाद फिर से ये मामला उठा है और इंसाफ की बात की जा रही है, तो कहीं ना कहीं मलियाना के जो तिहत्तर महलूकीन के ख़ानदान वाले हैं उनको किस तरह से इंसाफ मिलेगा इसका भी अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं कि जिसमें तीन गवाहियाँ अभी तक सिर्फ मुकम्मल हुई हों। तो हम उम्मीद यही करते हैं कि हाशिमपुरा के साथ कम से कम मलियाना के जो मुतासरीन हैं उनको भी इंसाफ मिले, मुआवजा मिले। अब हम चलते हैं अपने स्टूडियो वापस हैदराबाद।